जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन coastguard नाविक DB GD के रिजल्ट को लेकर कि आप लोगों का रिजल्ट कब आएगा। बहुत सारे बच्चों का मैसेज मेरे पास आया रिजल्ट को लेकर। इस वीडियो में आप लोग के साथ डिस्कस करेंगे रिजल्ट के साथ साथ कि आप लोग का इस बार का कट ऑफ है वो क्या लगेगा मेरे भाई डीबी और जीडी दोनों का, और स्टेज टू कब से होने वाले हैं, क्या करने चाहिए स्टेज टू के लिए, वो भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप लोग देख सकते हो अभी हम ओपन कर रखे हैं इंडियन coastguard नाविक DB GD का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अनुसार अगर देखा जाए मेरे भाई तो इसमें साफ साफ मेंशन कर दिया गया है कि आप लोग का जो रिजल्ट है वो कब तक देखने को मिलेगा। तो चलते हम नीचे और आप लोग को दिखाते हैं सबसे पहले कि रिजल्ट जो है कब आएगा और कट ऑफ उसके बाद डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा मेरे भाई नोटिफिकेशन में रिजल्ट डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन, और इसमें आप लोग को लिखा गया है the result of each stage of selection procedure from stage one to third can be यहाँ पर access by log in the candidate account on ICG website. The result of online examination at stage one, stage two and stage three examination यहाँ पर will be announce tentatively within thirty days, ठीक है। यानी स्टेज वन का जो एग्जामिनेशन हुआ उसको जो अनाउंस कर दिया जाएगा वो 30 दिन के अंदर अंदर आप लोगों को कर दिया जाएगा। कहने का मतलब ये है कि आप लोग का coastguard का एग्ज़ाम मार्च में चला था मेरे भाई, ठीक है, और मार्च में आप लोग का एग्ज़ाम जो है वो 26 मार्च शायद से लास्ट था, या हो सकता है कि 28 हो, ठीक है, मान लो, ठीक है, लेकिन 26 मार्च तक शायद से लास्ट एग्जाम रहा है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो आप लोग को इंतज़ार जो करना चाहिए वो करना चाहिए आप लोग को 26 अप्रैल तक, ठीक है। और हर बार अगर पिछले रिकॉर्ड देखोगे तो coastguard जो है 27 से लेकर और 30 दिन के अंदर अंदर 30 होते होते आप लोग का रिजल्ट दे देता है। तो हम कह सकते हैं मेरे भाई आप लोग को लेटेस्ट ना 25 अप्रैल तक वेट करना चाहिए। 25 अप्रैल तक आप लोग को इंडियन coastguard नाविक डीबी और जीडी का आप लोग को रिजल्ट देखने को मिल जाएगा मेरे भाई, ठीक है। तो ये हो गया रिजल्ट को लेकर क्लियर कि रिजल्ट आप लोग को कब आने वाले हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि इस बार का कट ऑफ क्या रहेगा, ठीक है। उससे पहले छोटी सी जानकारी आप लोग के लिए। तो अभी हम बात करने वाले दोस्तों सीआरपीएफ कांस्टेबल की बेस्ट बुक जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। ये बुक आप लोग ले सकते हो। अभी सीआरपीएफ की तगड़ी वैकेंसी है, आप लोगों को सबको पता होगा, ठीक है। इसमें लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पे ये बुक को बनाया गया है। इसमें 2800 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डाले गए हैं और पूरा बुक को ना लेटेस्ट पैटर्न पे डिजाइन किया गया। बुक को आप देख भी सकते हो। अगर आप इस बुक को लेना चाहते हो तो आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग जाओ फटाफट से इस बुक को ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे खरीदना चाहते हो खरीदना, बहुत ही बेस्ट बुक है, मैंने खुद देखा है, ठीक है। तो जाओ कि अगर सीआरपीएफ की तैयारी करते हो तो ये बुक को ले लो।
अब हम बात करते हैं दोस्तों कट ऑफ को लेकर कि कट ऑफ कितना जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस बार के डीवी का कट ऑफ, डीवी का जो कट ऑफ है वो कब जाएगा, कितना जाएगा, ठीक है। देखो हर चीज़ का कट ऑफ इसमें जो होता है ना वो कैटेगरीज वाइज लगते हैं, यानी कि जनरल का अलग लगता है मेरे भाई, ठीक है, ओबीसी का अलग लगता है, ठीक है। उसके बाद आप लोग का जो हो जाएगा मेरे भाई क्या चीज़ अगला जो हो जाएगा वो एससी है, ठीक है, एससी का अलग लगता है, एसटी का अलग लगता है और ईडब्ल्यूएस का अलग लगता है, ठीक है। ये कट ऑफ जो होता है सबका अलग अलग लगता है। बात करते हैं जनरल, जनरल का इस बार जो है कम से कम पचास से तिरपन नंबर लाते हो तो आप लोग फाइनल सिलेक्शन तक जाओगे और आराम से इस बार आप लोग का हो जाएगा, ठीक है। ओबीसी की बात करते हैं तो ओबीसी में आप लोगों को सैंतालीस से लेकर कम से कम पचास के बीच में आप लोग को स्कोर करना चाहिए, तब जाके आप लोगों का क्या होगा इस बार सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। वही बात करते हैं एससी की, तो एससी का चौवालीस से लेकर छियालीस इस बार का कट ऑफ रहेगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर मेरे भाई एसटी की, तो एसटी का इस बार जो कट ऑफ रहेगा मेरे भाई बयालीस से लेकर पैंतालीस के बीच में कट ऑफ रहेगा। उसके बाद आप लोग ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं तो ईडब्ल्यूएस का दोस्तों छियालीस से लेकर उनचास के बीच में कट ऑफ रहेगा, ठीक है। देख लो मेरे भाई यहाँ पर आप लोग ध्यान देना कि इतना अगर नंबर है ना डीवी के अंदर में, इतना स्कोर किए हो ना, तो आप लोग एकदम उम्मीद रख सकते हो कि आप लोग का रिजल्ट जो है इस बार डीवी के अंदर देखने को मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं हम लोग जीडी के कट ऑफ को लेकर कि जीडी के कट ऑफ क्या जा सकता है। तो जीडी की कट ऑफ की बात करते हैं तो वही ओबीसी के लिए बात करेंगे सबसे पहले, तो ओबीसी के लिए बहत्तर से लेकर पचहत्तर के बीच में इस बार कट ऑफ रहेगा। वही जनरल की बात करते हैं तो जनरल का जो इस बार का कट ऑफ रहेगा वो रहेगा पचहत्तर से लेकर दोस्तों अठहत्तर के बीच में कट ऑफ रहेगा। उसके बाद बात करते हैं ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस का सत्तर से लेकर दोस्तों तिहत्तर के बीच में रहेगा। वहीं बात करेंगे दोस्तों एससी की, तो एससी का इस बार का कट ऑफ जो रहेगा मेरे भाई वो क्या रहेगा, बासठ से लेकर पैंसठ के बीच में रहेगा। वही बात करेंगे एसटी की, ठीक है, एसटी का कट ऑफ कितना जाएगा, तो एसटी का तिरपन से छप्पन के बीच में जाएगा, ठीक है, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा मेरे भाई, ठीक है। अगर इतना अगर आपने किया है जीडी के पेपर में तो ईजिली हो जाएगा, क्योंकि इस बार का जीडी का पेपर पिछले बार की अपेक्षा थोड़ा सा मतलब कि मॉडरेट लेवल के है, बाकी डीवी के पेपर ठीक थे तो उससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा। जितना ही बताया हूँ इतना है, तो आप लोग को स्टेज टू की तैयारी कर देनी चाहिए। अब स्टेज टू में आप लोग का क्या कब से होने वाला है और क्या होगा, देखो स्टेज टू का यहाँ पर डिटेल दिया हुआ है कि स्टेज टू आप लोग को मिड या एंड मई में आप लोग का हो जाएगा, ठीक है। अब स्टेज टू में वही आप लोग का फिजिकल होगा मेरे भाई, तो आप लोग फिजिकल की तैयारी नहीं कर रहे हो, इतना नंबर है फिजिकल की तैयारी नहीं कर रहे हो तो फिजिकल में भी आउट हो गए, तो इससे बेहतर है कि आप लोग फिजिकल की तैयारी पूरे अच्छे तरीके से आप लोग करो। और एक रिक्वेस्ट आप लोग से कि वीडियो देख के चले जाते हो ना, कमेंट करते हो ना, वीडियो को लाइक करते हो, यार वीडियो को लाइक कर दो, कुछ जाता थोड़ी यार, वीडियो को लाइक कर दो और एक बार शेयर जरूर करना, ठीक है, शेयर जरूर करना, लाइक वाइक करना या नहीं, लेकिन शेयर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा करो अपने दोस्तों के साथ। बाकी मिलते कुछ और अपडेट आता है इसके रिगार्डिंग, तो तब तक के लिए दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ, हर अपडेट नोटिफिकेशन study material के लिए, या सर्च भी कर सकते हो SG STUDY और ज्वाइन हो सकते हो। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।